दोस्तों, आदित्य सरपोतदार की फ़िल्म मुंजिया के बाद हर किसी को अब उनकी अगली फ़िल्म का इंतज़ार है और उस फ़िल्म का नाम है ककुड़ा, जिसका अभी से ही कंपैरिजन शुरू कर दिया गया है। सत्रह साल पहले एक फ़िल्म आई थी जिसके साथ ककुड़ा को लेकर एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी क्रिएट की जा रही है। यही नहीं, ये फ़िल्म इसी 12 जुलाई को रिलीज़ होगी। भले ही ये फ़िल्म बड़े स्क्रीन पर रिलीज़ ना हो, लेकिन जी फाइव पर ये रिलीज़ होगी और इस फ़िल्म में ritesh Deshmukh के साथ Sonakshi Sinha नज़र आने वाली हैं। शादी के बाद Sonakshi Sinha की ये पहली मूवी होने वाली है जिसमें वो दस्तक दे रही हैं और ritesh Deshmukh के साथ वह स्क्रीन स्पेस भी पहली बार ही शेयर करने जा रही है। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि ritesh Deshmukh जो कि इस फ़िल्म के ट्रेलर में नज़र आए हैं और जिसके बाद से कंट्रोवर्सीज क्रिएट होनी शुरू कर दी गई है। सत्रह साल पहले आई थी भूल भुलैया, जिसको लेकर ritesh Deshmukh ने अपने फ़िल्म ककुड़ा के ट्रेलर में मज़ाक उड़ाया है भूल भुलैया का और फ़िल्म स्त्री का। लेकिन इसी पर ही ritesh Deshmukh ने अपनी बातचीत सामने रखी है। उन्होंने कहा है कि मैंने कोई छेड़खानी नहीं की है, बल्कि मैंने उस फ़िल्मों को ट्रिब्यूट दिया है और Sonakshi Sinha ने भी अपने डायलॉग्स को रिक्रिएट किया है। Sonakshi Sinha के डायलॉग को भी हमने छेड़छाड़ नहीं किया है। जहाँ Sonakshi Sinha दबंग में अपने डायलॉग्स के साथ सभी के दिलों को छू चुकी है, तो वहीं आपको बता दें इस फ़िल्म में भी एक उन्होंने डायलॉग कहा है जो कि दबंग का ही रिक्रिएशन है। Sonakshi Sinha कहती हुई नज़र आई हैं कि भूतों से डर नहीं लगता, इंसानों से डर लगता है। और इसको भी अगर लोग कह रहे हैं कि Sonakshi Sinha के डायलॉग्स को भी चुराया गया है, तो ये बिल्कुल बदलाव के साथ रिक्रिएट किया गया है। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि Sonakshi Sinha के साथ ritesh Deshmukh की ये जो फ़िल्म होने वाली है ये फुली भूतिया होने वाली है, जिसमें ritesh Deshmukh ने भले ही स्त्री और भूल भुलैया जो कि सत्रह साल पहले आई थी उसके बारे में बहुत सारी बातें कही हैं कि भूल भुलैया जैसे भूतों की बात नहीं करना चाहिए या फिर स्त्री जैसी भूत नहीं दिखने चाहिए। जैसे कहा गया है कि पहले भूत घुंघरू पहना करते थे, पहले लाइट ऑफ हो जाया करती थी, ये सारी चीजें बातें की गई है इस ट्रेलर में। लेकिन आपको बता दें ऐसा कुछ भी नहीं किया गया कि भूल भुलैया का मजाक उड़ाया जाए या फिर स्त्री का मजाक उड़ाया जाए। ritesh Deshmukh ने भूल भुलैया और स्त्री के ऊपर जो तंज लोग कस रहे हैं, उन्होंने कहा है कि हमने ट्रिब्यूट दिया है, ऐसा कुछ भी हम नहीं कर रहे हैं कि हम उनको नीचे गिरा रहे हैं। वो फिल्में अपने टाइम की बेस्ट फिल्में हुआ करती हैं और हम उन फिल्मों को ट्रिब्यूट देते हुए इस फिल्म में बात कर रही हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है, ritesh Deshmukh की फ़िल्में वैसे भी सुपरहिट साबित होती है। ritesh Deshmukh अपनी फ़िल्मों में जान डाल देते हैं, अपनी फ़िल्मों में ना सिर्फ़ वो कॉमेडी रखते हैं, बल्कि हर एक चीज का मिक्सचर रखते हैं। इस बार ritesh Deshmukh इस फ़िल्म से क्या कुछ लेकर आने वाले हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बारह जुलाई को ये फ़िल्म दस्तक देने वाली है, कुछ ही समय इंतज़ार करना है। और साथ ही जो ट्रेलर आया है उसको क्या आपने देखा है? अगर नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा और बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आपको मुंजिया के बाद इस फ़िल्म का ट्रेलर, kakuda का ट्रेलर कैसा लगा।